Hello everyone, welcome to PVR study. Dear friends, आज आप देखेंगे क्लास टेंथ की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स एक्सरसाइज 6.1 यानी कि प्रश्नावली 6.1 के हम लोग सवाल करेंगे। आ, जैसा कि आपको पता है कि जो इसके पहले का चैप्टर है पांचवा, जिसका नाम है अर्थमेटिक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, समांतर श्रेणी, ये आपके पाठ्यक्रम में नहीं है। कोरोना महामारी के कारण 30% तक कोर्स सरकार के द्वारा कम किया गया है, चाहे वो यूपी बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, सबका कम किया गया है कक्षा 9 से 12 तक। तो ये समांतर श्रेणी आपके कोर्स से 2021 के एग्जाम के लिए निकाल दिया गया है। ठीक है, दीपक जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, प्रियंका सिंह जुड़ चुकी हैं, अनुपम अग्रहरी, रोहित साहू और सौरभ, सुधांशु, अंजलि, अनुपम और ब्रजेश जी, बिल्कुल चंदन भी जुड़ चुके हैं भाई, दुर्गेश और एकता सिंह, सत्यम सिंह यादव जी वेलकम, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। शेख अतीक भी जुड़ गए हैं। चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, अपने सवाल पे चलते हैं। ये बताओ सबसे पहले आप लोग किताब लिए हो, आप सभी कक्षा 10 की एनसीईआरटी गणित लिए हो? फटाफट सभी बच्चे जवाब दो। आप लोग क्लास टेंथ की एनसीईआरटी गणित की किताब लिए हो कि नहीं? लिए हो ना? लिए हो सभी बच्चे लिए हो? यस या नो, सिर्फ यही बताओ। और जो बच्चा नहीं लिए हैं वो ध्यान से सुनेंगे और पूरी बात लिखेंगे, और जो लिए हैं वो मतलब मतलब का चीज़ लिखेंगे। ब्रजेश यादव जी मैं देख पा रहा हूँ आपका कमेंट। रविंद्र यादव जी बिल्कुल, बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को। चलिए हाँ, तो हम पढ़ते हैं क्वेश्चन, आप ध्यान से सुनिएगा। क्या कहता है पहला क्वेश्चन, एक्सरसाइज 6.1 या फिर प्रश्नावली 6.1 कह रहा है कि कोष्ठक में दिए शब्दों में से सही शब्द का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यानी हमें खाली स्थान भरना है, ब्लैंक स्पेस फिल करना है, fill in the blanks. Okay, कोष्ठक में दिए गए शब्दों में से सही शब्द का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आप देखो कोष्ठक में जो शब्द दिए गए लिखूंगा यहाँ पर, यहाँ पर लिखूंगा उनको सही शब्द यहाँ लिखना, ठीक है। आ, नहीं तो मैं सिर्फ शब्दों को लिखता हूँ, आप लोग उसमें से चिन्ह लगा लेना। देखो सर्वांगसम या समरूप ऐसा दिया गया है, क्या दिया है? सर्वांगसम या समरूप। अब पहले आप सवाल सुनना और फिर आप डिसाइड करना कि सर्वांगसम या समरूप में से क्या भरोगे। ध्यान से सुनो, क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहा कि सभी वृत्त सब मैं लिख देता हूँ क्वेश्चन नीचे भी, चलो लिख लो। सभी वृत्त क्या होते हैं बताओ, सर्वांगसम या समरूप, बताइए भाई। चलो फटाफट, एक्सरसाइज 6.1 है बच्चा, ये आपका कक्षा 10 की एनसीईआरटी गणित है, प्रश्नावली 6.1। जिनके पास मनोहर प्रकाशन या कोई और प्रकाशन की बुक है उनको घबराना नहीं है, ये उनके सिलेबस से भी मिल रहा है, सिलेबस वही है, सिर्फ सवाल आगे पीछे होगा। कॉन्सेप्ट सीख लो बच्चा, ठीक है, कॉन्सेप्ट सीख लो, कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं होता है। पहला कह रहा है कि सभी वृत्त फिर डॉट डॉट होते हैं। अब इसमें से भरना है कि सभी वृत्त क्या होते हैं। <clears throat> हनुमान प्रसाद, तुम तो सुबह 8 बजे भी स्कूल जाते हो, 9 बजे भी जाते हो। देखो पहले कॉन्सेप्ट समझो आप लोग। समेट्री इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? समेट्री बोलते हैं समरूप को, इसको बोलते हैं कॉन्ग्रुएंस। तो सभी वृत्त क्या होते हैं? देखो भैया, सर्कल जो है ये छोटा सा भी होता है, हाँ, बड़ा सा भी होता है और एकदम छोटा भी होता है। तो क्या सभी वृत्त <clears throat> देखो यहाँ कोई दो दिया नहीं है <clears throat> मतलब सभी वृत्त के बारे में बोल रहा है। आल सर्कल क्या होते हैं? सिमेट्री या कॉन्ग्रुएंस। तो अगर हम सभी वृत्त की बात करेंगे तो भाई एक समान रूप के हैं, ये ये समरूप है लेकिन सर्वांगसम नहीं है, क्योंकि इनके सबके जो अंग हैं वो अलग-अलग हैं। इनकी परिधि अगर आप देखोगे, इनका अगर केंद्र आप देखोगे तो देखो ये ज़्यादा कम है, है ना, ज़्यादा कम। इनकी परिधि और केंद्र क्या है, सब ज़्यादा ज़्यादा हैं, सब अलग-अलग। चलिए ठीक है, तो अब देखो क्या होता है, ये आप समझ गए। वृत्त की साइज अलग-अलग हो सकती है, छोटा हो जाता है, बड़ा हो जाता है। तो सभी वृत्त की बात करेंगे तो सर्वांगसम नहीं होंगे, समरूप होंगे, ठीक है। चलिए अब ध्यान से सुनो, इसमें आपका क्या सही होगा बच्चा? समरूप, यानी आल सर्कल क्या हो सकते हैं? समरूप हो सकते हैं। अ, समरूप का मतलब एक जैसी बनावट है। जो नए बच्चे जुड़े हैं उनको एक बार मैं फिर से क्लियर कर दूं। जैसे देखो, अगर मैंने एक आकृति ऐसा बना दिया बच्चा और एक मैंने ऐसा बना दिया, तो ये दोनों समरूप नहीं हैं, ठीक है।
समरूप है ये नहीं है, क्योंकि ये इसका आकार अलग तरह से है, इसका रूप अलग है, इसका रूप अलग है, तो ये दोनों समरूप नहीं है। ठीक है, इतना क्लियर है ना बच्चा? देखो भैया दीपक जी जो भी स्कूल जा रहे हैं वो बच्चे क्या करेंगे, क्लास से लौट के आएंगे तो देख सकते हैं। ठीक है, जब भी लौट के आएंगे तब वो पढ़ सकते हैं, वीडियो चैनल पे अवेलेबल रहेगा। ठीक है, चलो तो ये इसका राइट आंसर होगा समरूप, ये गलत है। ये आपका फिल इन द ब्लैंक्स का पहला हो गया। ध्यान से समझोगे सब समझ में आएगा। जो बच्चे कक्षा 10 में नहीं हैं वो भी अगर क्लास को पूरा देखेंगे तो उनको मैथमेटिक्स के बहुत सारे कंसेप्ट आएंगे समझ में। देखो अब इसका हम दूसरा पार्ट पे चलते हैं। सेकेंड पार्ट आप ध्यान से देखो, सेकेंड पार्ट इसमें का क्या कह रहा है, बहुत ही ध्यान से देखो। ठीक है, कह रहा कि सभी वर्ग, भाई तुम लोग 8 बजे भी स्कूल जाते हो, 9 बजे भी, तो 8 बजे में काहे दर्द होता है? 8 बजे पढ़ लिया करो, 8 बजे भी नहीं पढ़ते हो, 8 बजे भी तो कहते हो कि स्कूल जाना है, 9 बजे भी कहते हो। सभी, और फिर डैश डैश कह रहा कि त्रिभुज समरूप होते हैं। अब ध्यान से सुनो, त्रिभुज ये अलग है, समरूप होते हैं। अब इसमें जो ऑप्शन है आपके वो कौन-कौन है, ध्यान से सुनो, बहुत ही ध्यान से सुनो। कह रहा कि सभी, फिर डैश है, त्रिभुज समरूप होते हैं। ऑप्शन में है, अ, समद्विबाहु और समबाहु। देखो क्या क्या है इसमें, ऑप्शन है समद्विबाहु। समद्विबाहु मतलब जानते हो, जिसके दो भुजाएं बराबर होती हैं, और एक है समबाहु। आप लोग इसमें से बताओ कौन सा सही होगा। देखो पहले समझो, मतलब यहां पर बात सभी की कर रहा है, आल की, किसी एक की तो अलग से कर नहीं रहा है। नारायण दुबे जी देख रहा हूं, ठीक है, किसी एक की बात तो नहीं कर रहा है, सभी की बात कर रहा है, आल की बात कर रहा है। तो अगर सभी त्रिभुज की बात करें तो समरूप कैसे होंगे? देखो ये है समद्विबाहु, इसको देख लो भाई, ये दोनों बराबर हैं, ये समद्विबाहु है। और मान लो मैंने एक समद्विबाहु और बना दिया, ये भी क्या है, समद्विबाहु है। मतलब समझो दोनों समद्विबाहु त्रिभुज है, एक छोटा एक बड़ा है। अगर हम समबाहु की बात करें जिसमें ऑल साइड इक्वल हो, तो ये कुछ ऐसे बनेगा ना बच्चा, ऐसे बनेगा ना, ऐसे बनेगा। इनकी सभी साइड आपस में इक्वल होंगी, तीनों साइड आपस में इक्वल होंगी, तो हमें मिलेगा क्या भैया? अगर ये सब कुछ बराबर है तो, तो ये समबाहु हो गया, सिंपल सी बात है, ये समबाहु त्रिभुज हो गया ना। तो समरूप कैसे होगा? समरूप मतलब एक समान रूप का हो, उनकी भुजाएं अलग अलग हों, अलग अलग हों, एक जैसी ना हो। अगर सभी एक जैसी हैं तब तो समरूप हो जाएगा, ओ सॉरी सर्वांगसम हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंस हो जाएगा। तो इसमें क्या होगा? सभी समद्विबाहु त्रिभुज, क्योंकि समद्विबाहु में बड़ा त्रिभुज भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, ठीक है। हाँ चलो, तो बच्चा ये बात आप लोग की क्लियर है। चलिए अब ध्यान दीजिए। हाँ एक बात आपको और बताने वाले हैं कि आपका एक नया प्लान आया क्लास के बारे में, वो मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक ना बच्चा लोग? आप सभी वो प्लान जरूर देखना। क्लास के बारे में एक नया प्लान है, दिवाली बाद से हो सकता लागू हो या पहले से हो जाए। भुवनेश कुमार आ रहा समझ में? अक्की जी, अंकित अक्की आपको भी आ रहा है ना बच्चा? चलो इसमें का तीसरा पार्ट देखो, थर्ड पार्ट क्या कह रहा है इसमें। आपका समद्विबाहु सही है गलत है? कक्षा 10 की एनसीईआरटी गणित आप देख रहे हैं, प्रश्नावली 6.1, ठीक है। अब देखो अगला क्या कह रहा है। आ, अगला तो इसमें लगभग हो गया शायद, हाँ <clears throat> इसमें और कोई नहीं ना। क्वेश्चन नंबर सेकंड आ गया, पहले के सारे पार्ट हो चुके हैं। आ, मैंने तीन बता दिए, वैसे ही तीन बता दिए ना। आ, सभी त्रिभुज और सभी वर्ग, सभी वृत्त। अच्छा वर्ग वाला मैंने नहीं बताया क्या? ओह वर्ग वाला नहीं बताया, ठीक है। एक और है, लिखो। कह रहा कि सभी वर्ग, वर्ग मतलब होता है स्क्वायर, ये क्या होते हैं? ध्यान से देखो, सभी वर्ग आ, होते हैं, क्या होते हैं भाई? होते हैं, ये समरूप है या सर्वांगसम है? सर्वांगसम। तो देखो दुनिया में जितने भी स्क्वायर हैं वो क्या होंगे आप लोग बताओ। देखो कोई अभी उत्तर दिया है भुवनेश जी, भुवनेश जी बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अंकित अक्की आपका भी सही है। देखो बच्चा सभी वर्ग मतलब ऑल स्क्वायर की बात कर रहा है, कोई भी वर्ग। ये मैंने एक स्क्वायर बनाया, हाँ ये मैंने क्या किया, एक स्क्वायर बनाया, मैं मान रहा हूँ कि स्क्वायर है ये, ये भी मैंने एक स्क्वायर बनाया, ये दोनों तो लगभग बराबर लग रहे हैं, लेकिन मैंने एक स्क्वायर और भी बनाया, ये और बड़ा है। एक स्क्वायर मैंने इतना छोटा सा बना दिया, ननकौआ बना दिया।
अब ये सब तो अलग अलग है ना, लेकिन इनकी जो रूप है, इनकी शकल एक जैसी है, है ना, एक जैसी शकल। अब जैसे अगर कोई इसमें से ऐसे होता तो इनकी शकल अलग हो जाती, ऐसे तो कोई है नहीं, नहीं है ना भाई, ऐसे तो कोई नहीं है ना। और इसमें से सब एक जैसे हैं, कोई ऐसे भी नहीं है। अगर ऐसे नहीं है या फिर ऐसे नहीं है तो ये सभी एक जैसे रूप के हैं। ये क्या है? समरूप है, लेकिन सर्वांगसम नहीं है। कैंग्रुएंस तब होते हैं जब इनके सब अंग बराबर बराबर हों। यानी ये भुजा अगर बच्चा तीन सेंटीमीटर है, ये तीन सेंटीमीटर है, ये तीन है, ये तीन है, तो इसका जो सर्वांगसम होगा भैया उसकी भी सारी भुजाएं तीन तीन होनी चाहिए। अब कहो कि ये इसके सर्वांगसम है तो इसकी भुजा तीन होगी का? बताओ, इसकी तीन होगी? अरे यार इतना छोटा सा इसकी तीन तीन है तो ये तीन थोड़ी होगी, ये तो ज़्यादा है। तो सर्वांगसम में बराबर होना चाहिए। ये पाँच पाँच है तो ये बराबर नहीं है, ये कितना है? पाँच पाँच है, ये बराबर नहीं है। इनकी भुजाएं पाँच है, इनकी तीन है, कभी भी ये सर्वांगसम नहीं है। सर्वांगसम का मतलब पहले मैंने आपको बताया था कि एग्जाम्पल फिर से देख लो। जैसे ये दो डिब्बी हैं तो ये दोनों सर्वांगसम है। सर्वांगसम का मतलब इनका आकृति भी एक जैसे हो और इनका आकार भी एक जैसे हो। ये देखो दोनों बराबर है, ये सर्वांगसम है। लेकिन एक छोटा पैक दिखा दूं, ये ये समरूप है, इनका रूप एक समान है, लेकिन इनका जो आप देखोगे हाइट, मोटाई, ये सब अलग अलग है, है ना। ये क्या है? ये सिमेट्री है, ये समरूप है, सर्वांगसम नहीं है, इनका रूप एक जैसा है। लेकिन अगर मैं कुछ अलग चीज़ का दिखा दूं आपको, मान लो मैंने एक मार्कर दिखा दिया, ये ना ही समरूप है ना ही सर्वांगसम है, ये ना ही समरूप है ना ही सर्वांगसम है, क्योंकि ये कुछ अलग तरह का है। तीर गांव, ये मीर गांव। जैसे घोड़ा के साथ बकरी की तुलना करो तो क्या होगा? घोड़ा के साथ बकरी की तुलना करोगे तो ना सर्वांगसम होगा ना समरूप होगा। लेकिन अगर घोड़ा के साथ आप गधा की तुलना करोगे तो वो क्या होगा? वो समरूप होगा, क्योंकि घोड़ा और गधा बनावट में लगभग एक जैसे होते हैं, है ना, लगभग एक जैसे होते हैं, तो आप मान सकते हो कि समरूप होते हैं, लेकिन सर्वांगसम नहीं होते हैं कि घोड़ा और गधा दोनों बराबर कर दो। हाँ, आप ये कह सकते हो कि सभी घोड़े क्या होते हैं? समरूप होते हैं, लेकिन सर्वांगसम नहीं होते हैं। मान लो किसी के पास घोड़ा इतना बड़ा है, किसी का घोड़ा और बड़ा है, तो बराबर नहीं है ना, छोटा बड़ा है ना, ठीक है ना। तो ये होता है सर्वांगसम और समरूप। हाँ तो बच्चा क्वेश्चन नंबर सेकंड में आगे बढ़ो, पहले के सारे पार्ट हो चुके हैं। देखिए जिनके पास मनोहर प्रकाशन की बुक है या फिर कोई और है ना, ये सिलेबस एक ही है, उनके में ये सारा क्वेश्चन है। बस अंतर ये है कि इसमें हम उनको 6.1 में पढ़ा रहे हैं एनसीईआरटी में, हो सकता है उनके में ये सिक्स ए या सिक्स बी या सिक्स सी में होगा, आगे पीछे होगा। और एनसीईआरटी में 6.1, 6.2 इस तरह से आ, ये मैनेज करते हैं क्वेश्चन। जबकि मनोहर प्रकाशन या कोई और जो देसी किताबें होती हैं उनमें six A, six B, six C ऐसे ए बी सी में एक्सरसाइजों को बांटते हैं। दूसरी बात, जो अन्य किताबें होती हैं उनमें कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी दिए होते हैं जिससे आप अभ्यास कर सकें। एनसीईआरटी में अगर पाँच क्वेश्चन है तो उसमें पंद्रह क्वेश्चन होता है, ठीक है, क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं। यही अंतर होता है एनसीईआरटी और सामान्य बुकों में। बाकी पैटर्न वही देंगे, ऐसी बात नहीं कि अगर एनसीईआरटी में छठवां चैप्टर त्रिभुज है तो वो लोग त्रिभुज नहीं उसमें प्रायिकता दे देंगे, नहीं, चैप्टर वही होंगे, चैप्टर नहीं बदलेंगे, पार्ट वही होंगे, क्वेश्चन बदल सकते हैं, तरीका बदल सकता है, ठीक है ना बच्चा। तो चाहे जो भी किताब से पढ़ो सिलेबस वही होगा। ऐसा नहीं है कि इसमें एनसीईआरटी में अगर math है छठवां चैप्टर तो उसमें हिंदी दे देंगे, नहीं, उसमें भी वही रहेगा, चैप्टर भी वही रहेगा, सब वही रहेगा, केवल सवाल आगे पीछे रहता है बस, बाकी सब वही रहता है। चलो दूसरा क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित युग्मों के दो भिन्न भिन्न उदाहरण दीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्नलिखित युग्मों के दो भिन्न भिन्न उदाहरण दीजिए। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, निम्नलिखित युग्मों के, लाल कलर दिख रहा है, निम्नलिखित युग्म मतलब होता है जोड़ा, दो भिन्न भिन्न, भिन्न भिन्न मतलब अलग अलग, ठीक है, भिन्न भिन्न मतलब अलग अलग उदाहरण दीजिए। देखो बच्चा क्या करना है, युग्म कौन से हैं, पहला है समरूप आकृतियां, पहला है कह रहा है कि समरूप आकृतियां, समरूप आकृतियां, इसके दो अलग अलग उदाहरण बताओ, और वह आकृतियां जो समरूप नहीं है इसके भी दो अलग अलग उदाहरण बताइए। अब आप लोग क्या करोगे, सोचोगे, चलो ऐसी आकृतियां जो सिमेट्री नहीं है, यानी जो समरूप नहीं है, क्या करना है, इनके अलग अलग उदाहरण बताने हैं। एक्सरसाइज 6.1 कक्षा 10 की एनसीईआरटी गणित आप देख रहे हैं। निम्न युग्मों के भिन्न भिन्न एग्जाम्पल दीजिए। ये सीबीएसई बोर्ड में ऐसे लिखा होगा, give the example of following pair, ऐसे कुछ लिखा होगा, इंग्लिश में होगा, बाकी सवाल यही होंगे। यहाँ पे लिखा होगा फिगर Is not symmetry, figure is symmetry, ऐसे दिया होगा ना। चलो देखो, जो आकृतियां समरूप हैं उनके अलग अलग उदाहरण, अलग अलग उदाहरण में जैसे देख लो समरूप, समरूप में सबसे बड़ा इंसान लिख सकते हो आप, सबसे बड़ा तरीका समरूप, हमारी कक्षा के बच्चे, हमारी कक्षा के लड़के लिखो, बच्चे नहीं, क्योंकि लड़कियां समरूप नहीं होती लड़कों के, थोड़ा बहुत अंतर हो जाता है ना। तो ये क्या है, आपकी कक्षा के सभी बच्चे क्या हैं, समरूप हैं। अब कहोगे समरूप कैसे हैं? समरूप इसलिए हैं क्योंकि आपके दोस्त के भी दो ही आंख होगी, एक ही नाक होगा, एक ही मुंह होगा, दो ही हाथ पैर होंगे, सिर में बाल भी होगा, हो सकता ना हो किसी के, लेकिन बच्चों के रहता अक्सर। हाँ, आंख के ऊपर बाल भी होगा जिसे बरामन बोलते हैं, भौं, ये भी होगा, कान भी होगा, मतलब सब कुछ एक जैसे है ना। लेकिन एक चीज़ नहीं होगा कि वो आपके बराबर नहीं होगा। जैसे लंबाई में हो सकता है वो छोटा हो या हो सकता है वो बड़ा हो, ये हो सकता है ना, समझ रहे हो ना। तो ये पहला एग्जाम्पल है कि हमारी कक्षा के सभी लड़के क्या हैं, समरूप हैं, क्योंकि वो लंबाई में तो छोटे बड़े हो सकते हैं। मान लीजिए उसकी अंगुली जो है ये पाँच सेंटीमीटर है, हमारी तीन सेंटीमीटर है, तो ये आपकी अंगुली छोटी बड़ी हो जाएगी, लेकिन ये नहीं होगा कि आपके हाथ में पांच अंगुलियां हैं तो उसके में दो ये होंगी, ऐसा तो नहीं होगा, पांच उसके भी होंगी, यानी सब कुछ एक जैसे होगा, सिर्फ बराबर नहीं होगा। तो इसको क्या बोलेंगे, समरूप बोलेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल मैं अभी आपको दिखाया था, लो फिर से देख लो, हमारे पास यही है। ये आकृतियाँ समरूप हैं क्योंकि ये एक जैसे दिख रही हैं, एक ही जैसे दिख रही ना भाई, ढक्कन वैसे है, काला भी है, आ, बनावट भी वैसे ही, क्या है, समरूप है। ये क्या है, समरूप है। लेकिन अगर ये दोनों सब चीज़ में बराबर हो जाए तो क्या है ये, ये सर्वांगसम है। ये सर्वांगसम है क्योंकि इनका सब कुछ बराबर है, नाप लो चाहे डोरी सूत से, सब बराबर है, ठीक है। तो ये होता है। दो एग्जाम्पल देने को बोल रहा था, तो दो एग्जाम्पल में आप एक और लिख सकते हो। आ, क्या लिखोगे, कोई बताए, आप लोग बताइए। दूसरा एग्जाम्पल क्या हो सकता है, दूसरा एग्जाम्पल क्या हो सकता है? समरूप आकृतियां, हमारी कक्षा के लड़के जो हैं ये ठीक है। आ, समरूप आकृतियां में आप और क्या लिखोगे, सोच के बताओ जल्दी से। चलो बताओ, जल्दी से बताओ। मोहन और उसके मित्र का, ये भी लिख सकते हो, मोहन और उसके मित्र का गेंद। चलो गेंद भी समरूप होते हैं। हाँ भाई भुवनेश जी, तुमको समझ में नहीं आ रहा कि गेंद कैसे होता है? गेंद कभी देखे हो कि नहीं देखे हो ना? अरे यार कक्षा के लड़के अब लड़कों का चित्र बनाए, लड़कों का चित्र बनाए इसे देखो, ये वो ये आपका मित्र है, देखो, ठीक ना, अच्छा लग रहा है ना। अब देखो ये आपका मित्र भी कैसे होगा, ये भी ऐसे मुंह बनाया होगा। बहुत अच्छा बन गया यार, है ना। ये क्या है, समरूप है। और लेकिन इसी के साथ एक जानवर बना दो, मान लो कोई भी, तो क्या होगा, वो समरूप होगा? नहीं होगा ना, ऐसे ही चित्र बनता है, ठीक है, समझ गए ना आप लोग। चलो आ देखो गेंद, गेंद हमेशा गोल गोल होती है, देखे हो ना, बॉल, चाहे जो भी, चाहे जो भी मतलब गेंद हो, वो क्या होगी भाई, गोल ही होगी, चाहे महंगी होगी, सस्ती होगी, प्लास्टिक का होगा, रबड़ का होगा, किसी भी प्रकार का गेंद होगा, लेकिन वो क्या होगा, क्या होगा वो बताइए, गोला होगा ना। तो वो क्या है, दो एग्जाम्पल हैं। हाँ, अगर आप किताब में ले लो भैया, जैसे मैंने दो एग्जाम्पल ये तो बता दिया। अब कुछ लोग बता रहे हैं कि जैसे देखो भुवनेश जी की वर्ग और आयत का चित्र बना के बताइए, तो बच्चा समरूप आकृतियां में क्या क्या बनाओगे, समरूप आकृतियां में चलो लिख लो फिर, नंबर ए लिख लो वृत्त, नंबर बी लिख लो आयत, लिख लो वृत्त और आयत क्या होते हैं, ये अलग अलग एग्जाम्पल है। नंबर एक वृत्त, नंबर दो आयत, ये आकृतियां क्या होती हैं, समरूप होती हैं, ठीक है। क्या होती है, समरूप होती हैं, क्योंकि आप वृत्त इतना बड़ा भी बना सकते हो बच्चा, और वृत्त इतना बड़ा भी बना सकते हो, ठीक है। इसी तरह से आप आयत को छोटका से भी बना सकते हो, इतना बड़ा भी आयत बना सकते हो और बड़ा से भी आयत बना सकते हो। तो ये आकृतियाँ क्या होती हैं, समरूप होती हैं। अगर बात करें ऐसी आकृतियाँ जो समरूप नहीं है, तो इसमें एग्जाम्पल लिख लो, ए नंबर लिखो आयत और कामा वृत्त। आयत कामा वृत्त ये दोनों क्या है, समरूप नहीं है, नहीं ये दोनों क्या है, समरूप नहीं, क्योंकि आयत जो है ऐसे बनेगा, वृत्त गोला बनेगा। चलो फिर आगे चलें। आ, थोड़ा सा अभी बफरिंग कर रहा था, कुछ बच्चे भाग गए होंगे यार, देखो बीच में कभी इंटरनेट की दिक्कत हो जाए तो जाना नहीं, ठीक है। दो और आकृतियां लिख लो, जैसे मान लो लिख लो त्रिभुज, त्रिभुज के साथ ही में लिख लो वर्ग। त्रिभुज और वर्ग कभी क्या होंगे, ये दोनों समरूप नहीं होंगे, क्योंकि त्रिभुज में तीन भुजाएं होती हैं, वर्ग में चार भुजाएं होती हैं, सब अलग अलग होते हैं, ठीक है। ये इसका एग्जाम्पल देख लिए, इसका एग्जाम्पल भी दिखा दे रहा हूँ बच्चा, देखो समझ गए ना आप? वीडियो को पीछे कर लो तो एक बार फिर से आपको दिख जाएगा, दोबारा से दिख जाएगा। वीडियो को थोड़ा सा बैक कर लो, ठीक है, वीडियो को आगे पीछे कर लो, सब दिख जाएगा, जो भी इधर उधर हो रहा है सब दिख जाएगा। ये क्लास हर दिन सुबह आठ बजे से लाइव होती है बच्चा, लेकिन pvrstudy चैनल नंबर तीन पे लाइव होती है, याद रखना इस बात को। कहाँ पे होती है? pvrstudy चैनल नंबर तीन पे ये हर दिन लाइव होती क्लास, डेली होती है। ये चैनल याद रखना, इसको जाके अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लेना, pvrstudy 3.0। क्या सर्च करोगे? pvrstudy. इस पे हर दिन सुबह आठ बजे से लाइव होती है, लेकिन जहां देख रहे हो इस पे हर दिन लाइव नहीं होती है। ये है आयत और वृत्त। वृत्त गोला होता है, ये समरूप नहीं है, दोनों अलग अलग है, ठीक है। त्रिभुज ऐसे होता है, वर्ग ऐसे होता है। ये दोनों आकृतियां क्या हैं? समरूप नहीं है, क्योंकि इनके रूप अलग अलग हैं। समझ गए ना बच्चा? तो ये आपका 6.1 का दो क्वेश्चन हो गया, ठीक है। 6.1 का दो क्वेश्चन हो गया। तीसरा क्वेश्चन एक बहुत ही आ, सिंपल वे में दिया है, ठीक है, बहुत ही सिंपल वे में दिया है बच्चा। वो क्या कह रहा है ध्यान से समझ लो। ये दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है बताइए निम्नलिखित चतुर्भुज समरूप है या नहीं है। दो चतुर्भुज दिए गए हैं, उनको कह रहा कि बताओ ये समरूप है या नहीं है। अब देखो मैं उन चतुर्भुज को आपके सामने दिखाऊंगा। एक्सरसाइज 6.1 क्लास टेंथ की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स आप देख रहे हैं इस समय लाइव सुबह आठ बजे से pvrstudy के इलाहाबाद चैनल पर। आप चलिए बच्चा, एक आकृति ऐसे दी गई है लेकिन ये सीधा नहीं है। हाँ ये सीधा है, ठीक है। ध्यान से देखो, ये एक फिगर दिया गया है, ऐसे ऐसे दिया गया है, ये ऐसे दिया गया, ऐसे बना है। एक फिगर दिया बाबू, ऐसे दिया है, ऐसे मतलब जैसे मैं खींच रहा हूँ ऐसे, ध्यान दो। आ, देखो दोनों में अंतर समझो। कह रहा क्या ये दोनों समरूप हैं, यस या नो बोलो। ये दोनों समरूप हैं, सिमेट्री है, यस या नो। देखो बिल्कुल भुवनेश जी का उत्तर आ गया, बहुत अच्छी बात है। अंकिता सिंह, प्रियंका, सुधांशु, श्वेता यादव, बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी का सही है। भाई अभी अभी कोई एक स्टूडेंट आए हैं जिनका नाम है विद्यानंद गुप्ता और जियो बाटा pvrstudy. भाई ये तुम तो रोज नामे बदलते रहते हो बच्चा। देखो ये समरूप नहीं है, क्यों? क्योंकि इनकी जो भुजाएं हैं देखो ये हल्का सा तिरछा है, ये तिरछा हल्का सा ना, लेकिन इसकी ऐसा नहीं है, इसकी ऐसा नहीं है, इसलिए क्या है ये समरूप नहीं है। ये समरूप होती अगर ये tringle जो है ऐसे होता, ये ऐसे होता भले छोटा होता, ये ऐसे होता तो ये समरूप होता, ये इसके समरूप होता अगर ऐसे होता तो, लेकिन ये हल्का ऐसे देखो तिरछा है, मतलब एक समान रूप का नहीं है, समझ रहे हो ना, एक समान रूप का नहीं है। जैसे एक सिंपल इंसान की एक दिव्यांग पर्सन से अगर आप तुलना करिए तो वो समरूप नहीं होते हैं। मान लीजिए कोई दिव्यांग है जिसके एक हाथ नहीं है या एक पैर नहीं है, तो वो सामान्य पर्सन के समरूप नहीं है, ठीक है, सर्वांगसम भी नहीं है, वो अलग है फिर। लेकिन वैसे अगर सामान्य लोगों की देखा जाए तो सामान्य लोग सभी क्या होते हैं, समरूप होते हैं। सामान्य लोग क्या होते हैं, समरूप होते हैं। तो उसी तरह से इसमें है। तो फिर दोस्तों आज की क्लास यहीं पे एंड होती है। ये क्लास हर रोज़ संडे को छोड़ करके लाइव होती सुबह आठ बजे से, आप सभी देख सकते हैं। हाँ, जो स्टूडेंट नए जुड़े हैं वो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑन करें, जिससे कि उनको सारी क्लासें मिल सकें। एक काम वो और करें, ये नंबर मैं लिख रहा हूँ, इस पर अपना नाम, क्लास का नाम और अपने ज़िले का नाम लिख कर भेजें और व्हाट्सएप के ग्रुप में जुड़ जाएंगे आप, बिल्कुल फ्री में आपको जोड़ दिया जाएगा। इसमें आपको क्लास के लिंक मिलेंगे और आप पढ़ पाएंगे घर बैठे, ठीक है ना बच्चा लोग। तो क्या करोगे, आप सभी इन नंबर पे संपर्क करेंगे, अपना नाम, क्लास का नाम, ये चीज़ ज़रूर भेजना, नहीं तो कोई रिप्लाई नहीं मिलेगा। क्लास और डिस्ट्रिक्ट का नाम मतलब ज़िले का नाम। और हाँ, रिप्लाई मिलने में आपको अधिकतम बहत्तर घंटे लग सकते हैं, मतलब अधिकतम तीन दिन लग सकता है रिप्लाई मिलने में, लेकिन ये अधिकतम है। आपको रिप्लाई दो घंटे में भी मिल सकता है, एक घंटे दो घंटे में भी मिल सकता है, ठीक है। ये अधिकतम तीन दिन है, आप मतलब परेशान मत होना कि हाँ मेरा रिप्लाई नहीं मिल रहा है। और हाँ, अगर नहीं होता तो आप फ़ोन कर लेना, इस पर आप फ़ोन भी कर सकते हो। जी नमस्ते भाई, जो भी बच्चे जुड़े हैं, अरिहंत जैन जी नमस्ते, सभी को नमस्ते। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को, प्रेम पूर्वक दिल से धन्यवाद। ये क्लास आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा छात्रों का फ़ायदा हो सके और वो घर बैठे पढ़ सकें, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Subhash Yadav ji good morning, good morning. चलो।